नमस्कार, आप देख रहे हैं breaking with agenda, आपके साथ मैं हूँ Ravi Thakur. और breaking with agenda में आज हमारी चर्चा का विषय है कि क्या विपक्ष बिखरा हुआ है और ये बिखरा हुआ विपक्ष 2024 के लोकसभा में बीजेपी को किस तरह से टक्कर दे पाएगा, क्योंकि गुजरात में जो नतीजे आए हैं उसने विपक्षी एकजुटता की सारी पोल खोल कर रख दी है। aam aadmi party, एआईएमआईएम, congress, ये विपक्षी पार्टियाँ गुजरात में हार की सबसे बड़ी वजह रही, क्योंकि ये बीजेपी से लड़ने के बजाय खुद से ही लड़ती हुई नजर आई। तो breaking with agenda में आज चर्चा गुजरात के नतीजे 2024 के लिए क्या सियासी संकेत दे रहे हैं। दो राज्यों में मिला वोट शेयर, विपक्ष में एक दूसरे के वोट काटने की होड़ का 2023 के नौ राज्यों के चुनाव और 2024 के आम चुनावों पर क्या असर पड़ने वाला है। congress के नेता जयराम रमेश के बयान कि गुजरात में aam aadmi party और ओवैसी की पार्टी एआईएमआईएम के बीच अघोषित गठबंधन की वजह से congress की हार हुई है। इस बयान के मायने क्या हैं और क्या विपक्ष इसी तरह एक दूसरे का वोट काटकर Modi को टक्कर दे पाएगा? चर्चा इसलिए क्योंकि गुजरात में congress को 27 ऐसी सीटों पर हार मिली है जहाँ आप और एआईएमआईएम उम्मीदवार ना होते तो शायद वो जीत जाती। आप भी करीब सात ऐसी सीटें हारी है जहाँ congress उम्मीदवार ना होता तो वो जीत जाती। कुछ सीटें ऐसी भी थी जहाँ ओवैसी के उम्मीदवार ना होते तो शायद congress या आप सीट निकाल लेती, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया। 2024 में एकजुट विपक्ष का सपना किस तरह और कैसे साकार हो पाएगा? बीजेपी का बढ़ता वोट बैंक गुजरात बावन फीसदी से ऊपर, हिमाचल में चालीस फीसदी के ऊपर, विपक्ष कैसे बिना एकजुट हुए बीजेपी को टक्कर दे पाएगा? क्या विपक्ष के नेताओं की महत्वाकांक्षाओं पर बीजेपी हमेशा भारी पड़ेगी? क्या चेहरा और अपने आप के ऊपर रखने की होड़ विपक्ष को एकजुट नहीं होने दे रही है? इसी मुद्दे पर करेंगे बड़े पैनल के साथ बड़ी बहस, लेकिन उससे पहले दो बयान जो इस चर्चा को और सटीक बनाने में मदद करेंगे।
पर इस बार हमें बहुत बड़ा धक्का मिला है और धक्का इसलिए मिला है क्योंकि हम एक गठबंधन के साथ मुकाबला कर रहे थे, सिर्फ बीजेपी के साथ नहीं, पर बीजेपी के साथ aam aadmi party और एमआईएम भी जुड़ी हुई थी। और aam aadmi party और एमआईएम का एक ही मकसद था भी गुजरात में और दूसरे राज्यों में भी यही है, congress का वोट काटना।
भाजपा का बढ़ता जन समर्थन ये दिखाता है कि परिवारवाद और भ्रष्टाचार के खिलाफ जन आक्रोश लगातार बढ़ रहा है।
और मैं इस बात को स्वस्थ लोकतंत्र के लिए एक शुभ संकेत के रूप में देखता हूं। और साथियों, इस बार वाकई गुजरात ने तो कमाल ही कर दिया है।
नमस्कार, मैं हूँ मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News24.